हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम class twelfth mathematics chapter number जो दो है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन की जो विविध प्रश्नावली है वो आज हम करेंगे। अगर आपने two point one and two point two ढंग से करी हुई है और सीखी हुई है तो आपके लिए विविध प्रश्नावली बहुत ही आसान है, है ना। विविध क्या होता है, जो आपने सीखा है उसका मिक्सचर है ना, एक तरीके की प्रैक्टिस होती है जो आपने सीखी है। तो कह रहे निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। ये देखो यहाँ कॉस इनवर्स है, यहाँ कॉस है। कई बच्चे सोचेंगे कॉस इनवर्स कॉस है, काट देते हैं, आंसर तेरह बट्टे तेरह पाई बट्टे छः आ जाएगा, लेकिन नहीं, तेरह पाई बट्टे छः इसका आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कॉस इनवर्स का जो मुख्य मान परिसर होता है ना, मुख्य मान शाखा परिसर, ये आपको याद होना चाहिए और ये लिखना भी पड़ेगा। अगर आप नहीं लिखोगे तो इसके नंबर कटेंगे, ठीक है। अगर दो नंबर का है तो एक नंबर मिलेगा या फिर नंबर नहीं भी मिल सकता है। जीरो टू पाई होता है और तेरह पाई बट्टे छः जीरो से पाई से भी ज़्यादा बड़ा हो जाता है ना। हल करके देखोगे छः दूनी बारह, दो पाई से भी ज़्यादा हो जा रहा है, इस इंटरवल के बीच नहीं है, तो इसीलिए इसका ये आंसर नहीं हो सकता। तो इसको मुझे तोड़ना पड़ेगा, तेरह पाई बट्टे छः को मुझे तोड़ के लिखना पड़ेगा, ठीक है। और मैं बता चुका हूँ बच्चों, जब भी आपको तोड़ के लिखना है, कैसे तोड़ के लिखना है ये चीज़ आपको पता होगी। जब भी आप तोड़ के लिखोगे जीरो से pi by two, pi by two से पाई, पाई से थ्री पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू से टू पाई, इन इनमें जोड़ना या फिर घटाना हो, टू पाई में जोड़ो या घटाओ, थ्री पाई बाई टू में जोड़ो या घटाओ, पाई में जोड़ो या घटाओ, पाई बाई टू में जोड़ो या घटाओ, यही सब करना पड़ता है। इसके बाहर आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सो देखिए यहाँ से क्या है, यहाँ से तो चलो कॉस इनवर्स है, मैं इसको तोड़ के लिख रहा हूँ तेरह पाई। देखो बारह पाई में से अगर एक पाई जोड़ देता हूँ, बारह पाई और एक पाई कितना होता है, तेरह पाई। तो बारह कब आएगा, तब छः दूनी बारह, यहाँ से क्या कि टू पाई और पाई बट्टे छः है ना, छः दूनी बारह और एक तेरह पाई हो जाएगा, जो कि हमें चाहिए। ये चीज़ आपको प्रैक्टिस से मिलेगी, ये कक्षा ग्यारह से आप पढ़ते हुए आ रहे हो ना। फिर आपको सूत्र लगाना है cos two pi plus theta, आपको पता ही होगा, ठीक है। Cos two pi plus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है। और यहाँ थीटा की जगह पे क्या है, पाई बट्टे छः है, तो बाहर से कॉस इनवर्स है, अंदर से कॉस पाई बाई सिक्स, तो इससे ये हट गया। सो आपका जो उत्तर आपको मिल गया पाई बाई सिक्स। अब ये जो पाई बाई सिक्स है ना, ये इस इंटरवल के बीच में आता है, है कि नहीं। जीरो से अस्सी है, पाई बाई सिक्स का मान क्या हो, तीस डिग्री। डिग्री में देखो जीरो से अस्सी डिग्री के बीच में आता है कि नहीं आता है, बिल्कुल आता है। तो ये आपको आपका आंसर मिल जाएगा। ऐसे ही सारे मान याद रहेंगे तो फटाफट आप आराम से कर पाएंगे। दूसरे नंबर पे आ जाओ, तो फिर देखो ये सेवन पाई बाई सिक्स बड़ा होता है क्योंकि टेन इनवर्स का मुख्य मान शाखा परिसर कितना होता है, ये होता है आपका माइनस पाई बाई टू से pi by two open interval में, ठीक है, ये चीज़ होती है। अब सेवन पाई बाई सिक्स भाग दोगे तो वन पॉइंट कुछ आएगा, इससे ज़्यादा चला जा रहा है, बड़ा हो जा रहा है, यानी कि इसको मुझे तोड़ के लिखना पड़ेगा। टेन हाँ छः है ना, तो पाई छः पाई में अगर मैं पाई बाई सिक्स जोड़ देता हूँ, छः पाई और एक पाई सात पाई हो जाएगा, तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। फिर ये सूत्र आपको पता होगा, टेन पाई प्लस थीटा, ठीक है, क्या होता है टेन थीटा। तीसरे चतुर्थांश में टेन का मान पॉजिटिव होता है, है कि नहीं, तो टेन इनवर्स टेन हट गया। अच्छा पहले सूत्र लगा लो, टेन इनवर्स अंदर आ गया टेन पाई बाई सिक्स, इससे ये हट गया, सो आपका उत्तर आ जाएगा पाई बाई सिक्स। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। अगर है तो बच्चों वीडियो को एक बार दोबारा ज़रूर देखें। आगे आते हैं अगले प्रश्न में। ये हमारा प्रश्न है, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है क्वेश्चन में ना, यहाँ टू है, टू मिसिंग था, इसको ये प्रूफ करना है, इस चीज़ को इस ये चीज़ प्रूफ करनी है, साइन को टेन में लाना है। अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। जो प्रश्न थोड़े हटके होते हैं, इजी है लेकिन थोड़ा सा हटके ना, वही क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो इसको टेन में चेंज करना है ना, तो मैं मान लूँगा, माना साइन इनवर्स तीन बट्टे पाँच, इसको मैंने थीटा मान लिया, तो साइन इनवर्स इधर आके क्या हो जाएगा साइन थीटा, और यहाँ क्या बचेगा तीन बट्टे पाँच। ठीक है, टेन में चेंज करना है तो आपको पता है साइन बर टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन बट्टे कॉस होता है। तो इस चीज़ के लिए साइन में मेरे पास ऑलरेडी साइन थीटा की वैल्यू है, तो मैं कॉस थीटा की वैल्यू निकाल लेता हूँ। चूंकि कॉस थीटा क्या होगा, सूत्र पता है, अंडर रूट के अंदर one minus sine square theta, यही होता है फॉर्मूला। तो फॉर्मूले में मान रख दो, साइन थीटा का मान है तीन बट्टे पाँच, थोड़ा और हल करो, तीन का वर्ग नौ, पाँच का वर्ग पच्चीस, थोड़ा और हल करो, पच्चीस से कम पच्चीस माइनस नौ, तो ये आ जाएगा सोलह बट्टे पच्चीस, यानी कॉस थीटा का मान आ जाएगा चार बट्टे पाँच, वर्गमूल ले लिया। अब मान को रखो यहाँ पर, साइन थीटा का मान है तीन बट्टे पाँच, कॉस थीटा का मान है चार बट्टे पाँच, इसके बट्टे पाँच, इसके बट्टे पाँच कटा, सो आपको मिल गया तीन बट्टे पाँच। ठीक है, इस तरफ आपका टेन थीटा है, तो थीटा टेन इधर आके क्या हो जाएगा टेन इनवर्स, ठीक हो गया यहाँ तक। आपने इसको थीटा माना था, ठीक है, यानी कि टू थीटा था, ठीक है। थीटा का मान रखो यहाँ पर टू टेन इनवर्स तीन बट्टे पाँच। क्या आपको ये प्रूफ करना है? नहीं, टेन इनवर्स है चाहिए, यहाँ टू नहीं चाहिए। आपको सूत्र दोबारा दूसरा लगाना पड़ेगा यहाँ पर। आप जानते हैं सूत्र क्या जानते हो आप, चूंकि टू टेन इनवर्स थीटा क्या होता है, टेन इनवर्स टू थीटा बट्टे में वन माइनस थीटा स्क्वायर, ठीक है ना। ये आपका सूत्र होता है, यहाँ रख दो, ये थीटा की जगह पर है तो यहाँ आ जाएगा tan inverse two theta one minus theta square, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या आ जाएगा, हमने कुछ गड़बड़ की है, गड़बड़ क्या की है देखो, यहाँ फोर है, हमने फाइव लिख दिया है ना, छोटी सी गलती भारी पड़ जाती है यार, ठीक है ना। यहाँ पर फाइव नहीं फोर है, तो यहाँ से देखो दो दूनी चार, तो यहाँ से बचा टेन इनवर्स तीन बट्टा दो, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, तीन बट्टा दो, यहाँ सोलह माइनस नौ, तो ऊपर है तीन बट्टे दो, घटाएंगे तो सोलह में से नौ घटाएंगे कितना जाएगा सात बट्टे में सोलह। इसकी गुणा इसके साथ भागा इसकी गुणा इसके साथ होता है, तीन गुणा सोलह बट्टे में सात गुणा दो, दो अट्ठे सोलह, टेन इनवर्स आठ तिया चौबीस बट्टे में सात। यही आपको प्रूफ करना था, टेन इनवर्स चौबीस बट्टे सात आपको प्रूफ करना था, आ चुका, ठीक है। थोड़ा कैलकुलेशन पे ध्यान देना है आपको, थोड़ा सा मिस्टेक होगा क्वेश्चन गड़बड़ हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को तुम दो तरीकों से कर सकते हो, इसको टेन में चेंज कर लो, इसको टेन में चेंज कर लो, ठीक है। एक तरीका तो ये है, फिर फॉर्मूला लगा दो tan inverse x plus y का, या फिर दूसरा तरीका क्या है कि इसमें sine inverse x plus sine inverse y का फॉर्मूला लगाओ, आंसर तुम्हारा साइन में आएगा, फिर साइन को तुम टेन में चेंज कर दो, ठीक है। दो तरीके हैं जो तुम्हें सही लगे। तो देखो कैसे करूँगा, तो मैं क्या करता हूँ, सूत्र लगाता हूँ sine inverse x plus sine inverse y का। कैलकुलेशन तो लंबी जाएगी ही जाएगी, जैसे भी करो, तो वही करते हैं।
क्योंकि sine inverse x plus sine inverse y का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, sine inverse x under root में one minus y square, plus है तो प्लस रहेगा, और y under root में वन माइनस के एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब सारा खेल आपके कैलकुलेशन पर है कि आपकी कैलकुलेशन कितनी ज़्यादा स्ट्रांग है। तो लगाते हैं, ये साइन इनवर्स आ गया अंदर, x की जगह पर ये है और ये y की जगह पर है। ठीक है, आठ बट्टे सत्रह अंडर रूट में वन माइनस वाई स्क्वायर तीन बट्टे पाँच, ठीक है, प्लस y आपके पास है तीन बट्टे पाँच और under root one minus x square, x की जगह पर आठ बट्टे सत्रह। ठीक हो गया, और सॉल्व करो तो यहाँ से क्या हो जाएगा, तीन का वर्ग नौ, पाँच का वर्ग पच्चीस, तीन बट्टे पाँच, अट्ठे अट्ठे चौंसठ, ये हो जाएगा टू एट्टी नाइन। ठीक है, और आगे हल करते हैं साइन इनवर्स, और यहाँ से और हल करो, आठ बट्टे यहाँ सत्रह है गुणा पच्चीस में से नौ घटाओगे, देखो कैलकुलेशन करोगे ना, पच्चीस कम पच्चीस में से नौ घटाओगे तो कितना आ जाएगा, सोलह, सोलह बट्टे पच्चीस, और यहाँ से आ जाएगा टू एट्टीन में से चौंसठ घटाओगे कितना आ जाएगा, टू एटी नाइन में से आपको चौंसठ घटा देना है, बट्टे में टू एटी नाइन। ठीक है, सारा खेल कैलकुलेशन का है। साइन इनवर्स और ये आठ बट्टे सत्रह, तो इसका आ जाएगा चार और इसका आ जाएगा पाँच, पाँच। ठीक है, घटाएंगे तो यहाँ से देखो क्या, नौ में से चार घटाएंगे पाँच, आठ में से छः घटाएंगे दो सौ पच्चीस बचेगा, और दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पंद्रह, और इसका होता है सत्रह। कुछ कट रहा है तो काटो, पाँच तिया पंद्रह और आठ बट्टे सत्रह, और तो कुछ नहीं कट रहा है ना। तो यहाँ से है साइन इनवर्स, अंदर है आठ चौके बत्तीस बट्टे में सत्रह पंजे पाँच सत्ते पैंतीस पिचासी, और यहाँ पर है तीन तिया नौ बट्टे में सत्रह। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर साइन इनवर्स आ गया, लॉसोपा क्या आ जाएगा पिचासी, पिचासी एक कम पिचासी, और ये हो गया बत्तीस, सत्रह पंजे पिचासी, पाँच नम पैंतालीस, पाँच और दो सात, चार और तीन सात, सतहत्तर बट्टे और यह है पचासी। ठीक है, ये हमें साइन इनवर्स में मिल गया। ओके, तो लेकिन हमें चाहिए कॉस और टेन में चाहिए आंसर, ये टेन में लाना है आंसर। यहाँ तक हो गया। फिर दोबारा से माना इस चीज़ को साइन इनवर्स सत्तर बट्टे पचासी, इसको आप थीटा मान लोगे तो साइन इनवर्स इधर आ जाएगा, साइन थीटा क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा सतहत्तर बट्टे पचासी। अब इसको दूसरे तरीके से सिखाता हूँ, ठीक है। साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बट्टे में कर्ण। आपको टेन निकालना है तो पाइथागोरस प्रमेय लगाओ। लंब आपका कितना है सतहत्तर, कर्ण आपका है पचासी। आपको आधार निकालनी है, आधार निकालो तो आधार क्या हो जाएगा, कर्ण का वर्ग माइनस लंब का वर्ग। ठीक है, ये चीज करोगे और इसको हल करके जब निकालोगे ना तो कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। ठीक है, इसको जब सरल करोगे ना, अंडर रूट से बाहर निकालोगे छत्तीस आ जाएगा, करके देखना। हमें क्या निकालना है, टेन थीटा। टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बट्टे आधार। ठीक है, तो लंब कितना है सतहत्तर और आधार कितना आएगा छत्तीस, ये टेन थीटा है। तो थीटा चाहिए हमें, टेन इधर आ जाएगा, टेन इनवर्स सत्तर बट्टे छत्तीस। यही हमें प्रूफ करना था। ठीक, ये कैलकुलेशन तो कर लोगे ना, कैलकुलेशन करके निकालोगे छत्तीस आएगा, देख लेना। ठीक है, ये आपको आपका आंसर मिल गया। तो ये तरीका है। इससे पहले भी मैं जो वीडियो बनाया हूँ उस इसको मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है, सारे वीडियो मैंने बना रखे हैं ऑलरेडी, लेकिन ये नई सीरीज है तो नई सीरीज में नया तरीका अपनाया। इससे पुराने वाले वीडियोस में मैंने दूसरा तरीका बता रखा है। अब आपकी चॉइस है, आपको कौन सा अच्छा लगता है। दूसरा तरीका मैंने जो पुराने वीडियो में बताया था, इसको आप टेन में चेंज करो, इसको भी टेन में चेंज करो और फिर टेन का फॉर्मूला लगा दो, tan inverse x plus tan inverse y का, उससे भी हो जाता। ठीक है, बल्कि उससे और आसान पड़ता।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Cos inverse x plus cos inverse y, और आंसर भी हमें कॉस में ही लाना है, ठीक है। तो सीधी सीधी सीधा सीधा दिख रहा है कि भैया cos inverse x plus cos inverse y का फॉर्मूला लगाना है। ये x की जगह पर है, ये y की जगह पर है। Cos inverse x plus cos inverse y का जो सूत्र होता है वो होता है cos inverse x into y, plus है तो यहाँ माइनस हो जाता है, ठीक है, और यहाँ लगता है one minus x square into में वन माइनस के वाई स्क्वायर। ये सूत्र आपको पता होना चाहिए, सारा खेल सूत्र का दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना। कॉस इनवर्स देखो x into Y, ये x और ये y, फिर minus under root x square चार बट्टे पाँच का वर्ग गुणे में बारह बट्टे तेरह का वर्ग, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बारह चौके अड़तालीस, तेरह पंजे पैंसठ, इधर हल करो, यह आ जाएगा चार चौको सोलह बट्टे पच्चीस, एक सौ चवालीस बट्टे वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। अड़तालीस बट्टे पैंसठ, पच्चीस से कम पच्चीस में से सोलह घटाएंगे, है ना, लॉसों पर लेके हल करेंगे तो पच्चीस में से जब सोलह घटाएंगे नौ बचेगा, और नौ बट्टे अंडर रूट पच्चीस तो ये आ जाएगा तीन बट्टे पाँच। एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस घटाएंगे पच्चीस, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस घटाओगे ना तो कितना बचेगा पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल पाँच और इसका आ जाएगा तेरह, पाँच से पाँच का कटा, ठीक है। इतनी कैलकुलेशन तो आप कर ही सकते हैं। पैंसठ और तेरह है तो लॉस रुपया कितना आ जाएगा पैंसठ, यहाँ से अड़तालीस, तेरह पंजे पैंसठ, पाँच तेरह पंद्रह, अड़तालीस में से पंद्रह घटाओगे कितना आ जाएगा तैंतीस, बट्टे में क्या है पैंसठ। यही तो आपको प्रूफ करना था, ठीक है, आराम से बन गया, बस कैलकुलेशन को आपको सही से देखना है। अगले प्रश्न में आ जाते हैं, छठा क्वेश्चन है। देखो ये कॉस इनवर्स है, ये साइन इनवर्स है, आपको साइन में लाना है तो इसको साइन में चेंज कर देते हैं और फिर sine inverse sine inverse y का फॉर्मूला लगाएंगे, आंसर साइन में आ जाएगा, है कि नहीं। तो मैं इसको चेंज करता हूँ, माना कॉस इनवर्स बारह बट्टे तेरह, इसको मैं थीटा मान लेता हूँ, तो कॉस इनवर्स इधर आके क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, कॉस थीटा का मान हो जाएगा बारह बट्टे तेरह। इसका मान हमें साइन में लाना है, चूंकि साइन थीटा बराबर क्या होता है, एक बट्टे वन अंडर रूट में one minus cos square theta, ठीक है। तो कॉस थीटा का मान क्या है, बारह बट्टे तेरह, यहाँ रख दो। हल करते हैं, एक सौ चौवालीस बट्टे एक सौ उनहत्तर, लॉसोपा ले लोगे, एक सौ उनहत्तर एक कम एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ चौवालीस, पच्चीस बट्टे एक सौ उनहत्तर, पाँच बट्टे तेरह वर्गमूल, ठीक है ना। तो थीटा का मान यहाँ आ जाएगा, देखो ये साइन इधर आके साइन इनवर्स हो जाएगा तो पाँच बट्टे तेरह, ठीक है ना। ये चीज़ हमें आप हमें मिल गई। इसको हमने क्या माना था, थीटा। अब अब क्या हो जाएगा, इस थीटा की जगह पे मान रखेंगे साइन के पदों में, तो साइन इनवर्स पाँच बट्टे तेरह प्लस, और इधर ऑलरेडी साइन इनवर्स तीन बट्टे पाँच है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। सूत्र हमें पता ही है, क्या पता है, चूंकि sine inverse x plus sine inverse y क्या होता है, sine inverse x under root में वन माइनस के वाई स्क्वायर, प्लस है तो प्लस लगता है, फिर यहाँ y under root one minus x square, ठीक। ये हमें हमारा सूत्र हमें मालूम है, ये x की जगह पर है, ये y की जगह पर है, तो x पाँच बट्टे तेरह और फिर वाई स्क्वायर यानी कि तीन बट्टे पाँच का वर्ग, फिर प्लस, फिर y, y तीन बट्टे पाँच है, और फिर है एक्स स्क्वायर, x कितना है पाँच बट्टे तेरह, ठीक है। हल करो, देखो तीन का वर्ग कितना होता है नौ, पाँच का वर्ग पच्चीस, पाँच बजे पच्चीस, यहाँ से एक सौ उनहत्तर। नेक्स्ट साइन इनवर्स पाँच बट्टे तेरह, और इसको हल करोगे तो पच्चीस से कम पच्चीस में से नौ घटाएंगे सोलह आ जाएगा, सोलह का वर्गमूल चार और पच्चीस का वर्गमूल पाँच, यहाँ से हल करेंगे, एक सौ उनहत्तर में से पच्चीस घटाएंगे, एक सौ चवालीस हो जाएगा, उसका एक सौ चवालीस का वर्गमूल बारह और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल तेरह। ठीक है, क्लास ट्वेल्थ में पढ़ता हूँ, इतनी कैलकुलेशन तो फटाफट आनी चाहिए। अब कुछ कट पिट रहा है क्या? पाँच से पाँच कटा और तो कुछ कट नहीं रहा है यार, है कि नहीं? सोलह सौ पर क्या जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह बचा पाँच, पाँच चौके बीस और बारह दूनी चौबीस। कुछ तो गड़बड़ है दया। आंसर सही है ना? छप्पन बट्टे पैंसठ चाहिए यार, आ तो नहीं रहा है वैसे, पाँच बट्टे तेरह आया है। कैलकुलेशन सही है ना हमारी बच्चों, फिर गड़बड़ ना हो जाए। तेरह पंजे पाँच चौके बीस प्लस तेरह पंजे पैंसठ, पैंसठ बट्टे में तो वो बारह है और बारह तिया, अरे यार बारह दूनी थोड़ी ना तीन है यहाँ पर, बारह तिया छत्तीस। हाँ आ गया अब आंसर। तो हमेशा रीचेक करना बहुत ज़रूरी है ना, छत्तीस और बीस छप्पन हो गया। तो देखो हमें हमारा आंसर मिल गया, यही तो प्रूफ करना था। ठीक है, कहीं पे भी डाउट हो दोबारा इस वीडियो को देखें। अगले प्रश्न में आ जाते हैं। देखो इसको ना इधर कर दिया है तो इसको हल करके ये आना है, ये साइन में है, ये कॉस में है और टेन में लाना है तुम्हें आंसर। तो इसको भी टेन में बदलो, इसको भी टेन में बदलो और tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगा दो। ठीक है, तो मैं इसको मानता हूँ थीटा और इसको मानता हूँ फाई। ठीक है, तो यहाँ से कर देते हैं, माना साइन इनवर्स पाँच बट्टे तेरह, इसको मैंने थीटा माना, तो इधर आके क्या हो जाएगा साइन थीटा बराबर पाँच बट्टे तेरह। ठीक है, ये हो गया। अब सूत्र देखो, लंब बट्टा कर्ण होता है, ये लंब कर्ण, लंब का मान पाँच, कर्ण का मान तेरह, तो आधार क्या होगा तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर और ये पाँच का वर्ग पच्चीस, ये कितना हो जाएगा एक सौ चवालीस, जिसका वर्गमूल होगा बारह। तो टेन थीटा क्या हो जाएगा, टेन थीटा होता है लंब बट्टा आधार, लंब है पाँच और आधार कितना है बारह, तो थीटा का मान आ जाएगा टेन के पदों में, इधर ये वाला के टेन इनवर्स पाँच बट्टे बारह।
ठीक है, इसका मान मैंने टेन के पदों में निकाल दिया। उसी तरीके से इसका मान भी टेन के पदों में निकालना है। चूंकि कॉस इनवर्स तीन बट्टे, इसको मैंने फाइव माना है, तो कॉस फाइव बराबर क्या हो जाएगा तीन बट्टे पाँच। आपको ये सूत्र पता होगा ना, लाला आम लाया कच्चा कच्चा आम। यहाँ से sine cos tan sorry cosec sec cot, तो कॉस क्या होता है आधार बट्टे कर्ण, तो ये मेरा आधार है, ये मेरा कर्ण है। चित्र बना देता हूँ। आधार मेरा कितना है तीन, तो कर्ण मेरा पाँच है, तो ये निकालना है। कर्ण का वर्ग पच्चीस, आधार का वर्ग नौ, अंडर रूट सोलह यानी कि चार आ जाएगा। ठीक है, हमें क्या निकालना है, टेन फाइव का मान टेन के पदों में निकालना है। लंब बट्टे आधार होता है, लंब कितना है चार, आधार कितना है तीन, तो फाइव का मान आ जाएगा टेन इनवर्स, इधर आके टेन इनवर्स चार बट्टे तीन। अब मान रख दोगे, ये थीटा का मान है, थीटा का मान कितना आया था हमारा टेन के पदों में टेन इनवर्स पाँच बट्टे बारह, और ये फाइव का मान है टेन के पदों में टेन इनवर्स चार बट्टे तीन, यही आया था बिल्कुल। अब आपको सूत्र लगाना है, लगा देते हैं। चूंकि tan inverse x plus tan inverse y, क्या होता है सूत्र, tan inverse x plus y बट्टे में वन माइनस एक्स वाई। ठीक है ना, ये सूत्र आपको पता होगा, बस ये सूत्र लगा दीजिए और इसको हल कर लीजिए। टेन इनवर्स एक्स की जगह पे पाँच बट्टे बारह और इसकी जगह पे चार बट्टे तीन, वाई की जगह पर। ठीक, हल करते हैं, काटना मत। बारह तिया छत्तीस, पाँच तिया पंद्रह, बारह चौके अड़तालीस, यहाँ से छत्तीस आ जाएगा, लौ सपा छत्तीस एक कम छत्तीस, पाँच चौके बीस, दोनों के बट्टे में छत्तीस एक कटा, पंद्रह और अड़तालीस कितना होता है तिरसठ, और छत्तीस में से बीस घटाएंगे कितना आ जाएगा सोलह। यही तो आपको प्रूफ करना था।
यही आपको प्रूफ करना था। तिरसठ बट्टे सोलह आ गया। तो कहीं पे भी डाउट हो वीडियो को एक बार दोबारा देखें। तो ये प्रश्न भी हमारा आराम से बन गया। आठवें प्रश्न पे आ जाइए, कौन सा था, सातवां था ना, आठवें नंबर पे आ जाओ। हमें सिद्ध करना है इस प्रश्न में कि ये जो चीज़ है ना पाई बाई फोर के बराबर है, ये हमें सिद्ध करना है। सिद्ध कीजिए, ठीक है, ये हमारा प्रश्न है। तो कोई दिक्कत नहीं है, हम दो दो का जोड़ा ले लेंगे, यहाँ से एक जोड़ा, यहाँ से एक जोड़ा, और tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगाएंगे। हमें पता ही है tan inverse x plus tan inverse y का सूत्र जो होता है tan inverse x plus y बट्टे में one one minus x y होता है। ये एक जोड़ा एक जोड़ा, सूत्र लगाते हैं फटाफट, कैलकुलेशन पर ध्यान रखना है। तो x plus Y एक बट्टा पाँच प्लस एक बट्टा सात, वन माइनस एक्स वाई, सूत्र में रखते जाओ। उसी तरीके से इसमें सूत्र लगाएंगे x plus y one minus x into y, ठीक है। टेन इनवर्स पाँच सत्ते पैंतीस, सात सात एक कम सात, पाँच एक कम पाँच, यहाँ से पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस एक कम पैंतीस माइनस एक, तो इसके बट्टे में पैंतीस, इसके बट्टे में पैंतीस, सेम टू सेम में कट गया। आठ तीन चौबीस, आठ एक कम आठ, तीन एक कम तीन, आठ तीन चौबीस लॉस आ जाएगा, चौबीस एक कम चौबीस माइनस एक, इसके बट्टे में चौबीस, इसके बट्टे में चौबीस कैंसिल, सात और पाँच बारह और पैंतीस में से एक गया चौंतीस, आठ और तीन ग्यारह और ये आ गया तेईस। बताइए कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होगी। फिर यहाँ पे सूत्र लग जाएगा tan inverse x plus tan inverse y का, ठीक है, लगाते हैं x plus y one minus x into y, ठीक है। टेन इनवर्स चौंतीस को तेईस से गुणा करोगे ना, लॉस आ जाएगा तीन सौ इक्यानबे, तेईस गुणा बारह ठीक है, आ, एक सेकंड एक सेकंड, कुछ छोटा हो सकता है। तीन सौ दो से काट देते हैं, दो छंग दो एक कम दो सत्ते, हाँ सत्रह और तेरह तीन सौ इक्यानवे। ठीक है, तीन सौ इक्यानवे हो गया, तेईस छंग, ठीक है, तेईस छंग एक सौ अड़तीस, और ग्यारह को सत्रह से गुणा करेंगे एक सौ सत्तासी आ जाएगा। सत्रह गुणा तेईस यह आ जाएगा तीन सौ इक्यानवे, तीन सौ इक्यानवे कम तीन सौ इक्यानवे माइनस ग्यारह छंग छियासठ। इसके बट्टे में ये, इसके बट्टे में ये कटा, ऊपर जोड़ो इसको और इसको जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा तीन सौ पच्चीस, और इसमें से घटाएंगे तो ये भी आ गया तीन सौ पच्चीस, कट के एक आ गया टेन इनवर्स वन। इधर टेन इनवर्स इसका मान टेन में सोचो, टेन पाई बाई फोर का मान एक होता है, टेन इनवर्स टेन हट गया, आंसर क्या आ गया पाई बाई फोर। यही आपको प्रूफ करना था, है कि नहीं? यही चीज़ आपको सिद्ध करनी थी। तो ये प्रश्न भी आपका आराम से बन गया। कहीं पे भी कोई डाउट हो वीडियो को दोबारा देखें। अगले प्रश्न में हमें सिद्ध करना है इस चीज़ को इसके बराबर या फिर इस चीज़ को इसके बराबर। देखो सिद्ध जो करना उसी से मुझे पता लग रहा है, ये मुझे सिद्ध करना है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, ये सिद्ध करना है ना, बड़ी चीज़ से छोटी चीज़ सिद्ध करना आसान होता है, तो मुझे दायां पक्ष लेना पड़ेगा। तो यहाँ लिख देता हूँ दायां पक्ष लेने पर, ठीक है, कॉस इनवर्स है, इसका मान मुझे कॉस में लाना पड़ेगा। ठीक है, तो ये चीज़ सिद्ध भी करनी है, तो मैंने माना tan inverse under root x को मैंने थीटा मान लिया, तो टेन इनवर्स इधर के क्या हो जाएगा, टेन थीटा बराबर हो जाएगा अंडर रूट एक्स। दोनों तरफ वर्क कर दूंगा तो tan square theta, under root हट जाता है, एक्स की जगह पर ये आ जाएगा। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ टेन स्क्वायर थीटा रख दूंगा मैं। ठीक, और ये क्या होता है, सूत्र होता है किसका, कॉस टू थीटा का, है कि नहीं? ये सूत्र किसका होता है, कॉस टू थीटा का।
तो कॉस इनवर्स और ये कॉस हट गया, तो यहाँ से बचा टू थीटा, टू से टू हटा, क्या बचा थीटा, थीटा का मान रख देंगे तो ये आ जाएगा tan inverse under root x. यही आपको सिद्ध करना था, यही आपको प्रूफ करना था। ठीक हो गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको हल करके ये लाना है एक्स बट्टे दो, बाहर कॉट इनवर्स है, यानी कि इसको हल करके कॉट के पदों में लाना है आपको। कॉट कब होगा, जब ऊपर कॉस बचेगा नीचे साइन बचेगा। ठीक है, और बहुत ही बेसिक लेवल का चीज़ है, बस सूत्र आपको याद होना चाहिए। ठीक है, एक्स बाई टू लाना है एंगल में, तो इससे मुझे ये आइडिया लग रहा है कि कॉट इनवर्स होगा और अंदर कॉट एक्स बाई टू होगा, तो हट के तभी एक्स बाई टू बचेगा, और एंगल मुझे एक्स बाई टू में लाना है। ये मुझे हिंट दे रहा है ये प्रश्न। ठीक है, क्वेश्चन आपको हमेशा बता देगा कि आपको करना क्या है। तो देखो मैं क्या लिख सकता हूँ, वन को मैं लिख सकता हूँ अपने सुविधा अनुसार sine inverse sine square x by two plus cos square x by two लिख सकता हूँ, और साइन एक्स को मैं लिख सकता हूँ two sine x by two cos x by two. यही चीज़ आपको ऊपर नीचे दोबारा करनी है, यहाँ पर भी वही चीज़ है, दोबारा से ये आ जाएगा sine square x by two plus cos square x by two, same चीज़ नीचे भी आ जाएगी। ठीक, अब ये किस फॉर्म में है, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two a b के फॉर्म में है, ठीक है ना, और ये है a square plus b square minus two a b, दिख रहा है आपको। तो मैं इसको खोल के लिख सकता हूँ, ये हो जाएगा क्या, बाहर तो कॉट इनवर्स है, ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि sine x by two plus cos x by two का होल स्क्वायर, अंडर रूट है, अंडर रूट लगा दो, प्लस अब यहाँ से इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ऊपर तुम्हें कॉस में लाना है, ये ध्यान रखना, तुम्हें आंसर कॉस में लाना है और यहाँ प्लस है, तो तुम sine x by x by two minus cos x by two करो तब भी यही आना है, और cos x by two minus sine x by two करो तब भी यही आना है। तो अपनी सुविधा के अनुसार जो तुम्हें प्रूफ में चाहिए उस हिसाब से ही तुम बात रखोगे, है ना। तो यहाँ आ जाएगा cos x by two minus के साइन एक्स बाई टू का होल स्क्वायर। अगर तुम sine x by two minus cos x by two करोगे तब भी यही आएगा, लेकिन आंसर में जो तुम्हें चाहिए वो कभी नहीं मिलेगा फिर। तो जो जिससे काम बने वही काम करोगे ना, नीचे भी फिर वही बात हो जाएगी। ठीक है, ये चीज़ आ गई। अब देखो अंडर रूट है ना, अंडर रूट क्या करता है, जितना भी पावर होता है उसका हाफ कर देता है। तो इसकी पावर टू है, हाफ का मतलब वन, वन को पावर में लिखा नहीं जाता। ठीक है, ये प्लस का है, ये माइनस का कैंसिल, और देखो यहाँ से ये माइनस का ये प्लस का कैंसिल हो जाएगा, और माइनस माइनस ये चीज़ दो बार है ऊपर, ये चीज़ भी नीचे दो बार है। देखो ये प्लस का है ये प्लस का है, two cos x by two, ये प्लस का माइनस माइनस ये भी प्लस का हो जाएगा, तो ये भी हो जाएगा two sine x by two, two से two cancel, cot inverse cos x by two sine x by two, ये क्या हो जाएगा cot x by two, cot inverse cot हटा, क्या आ गया आंसर एक्स बाई टू। ठीक है, यही तो आपको लाना था, एक्स बाई टू ही तो आपको प्रूफ करनी थी, हो गई प्रूफ। तो ये प्रश्न भी आपका आराम से सरल हो गया, सिद्ध हो गया, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगले प्रश्न में आ जाते हैं। अब इस क्वेश्चन में दे रखा है संकेत इसने कि x के जगह पर cos to theta रखी है। ठीक है, cos to theta रखी है क्योंकि आंसर तुम्हें ये लाना है। अब ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बोर्ड एग्जाम में कभी भी आपको क्वेश्चन में संकेत नहीं मिलेगा, तो संकेत के चक्कर में मत रहना, अपना कॉन्सेप्ट बनाओ। ठीक है, तो x की जगह पे क्या रखना है, कॉस टू थीटा, जहाँ जहाँ है, ठीक। तो ये चीज़ इधर आ जाएगी, कॉस इनवर्स एक्स की जगह पे टू थीटा, तो थीटा की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, ये टू गुणे में इधर आके बट्टे में आ जाएगा कॉस इनवर्स एक्स, जहाँ ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, ज़रूरत तो पड़ेगी यार, आंसर सही आपको स्पष्ट हो गया। जहाँ जहाँ एक्स दिख रहा है वहाँ वहाँ कॉस थीटा रख दो। तो यहाँ पहले लिख देते हैं बायां पक्ष लेने पर, जो बायां पक्ष है उसे एक बार लिख लो, टेन इनवर्स अंडर रूट में one plus x one minus x, ठीक है, मान रखते हैं। बीच बीच में खांसी आ जा रही है ना मुझे, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, तबीयत ख़राब है तो इसलिए ऐसा हो रहा है। x का मान क्या है, कॉस टू थीटा, ये हमने रख दिया। बाहर टेन इनवर्स है तो आंसर अंदर क्या चाहिए, टेन में चाहिए, तभी वो हटेगा, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। अब आपको सूत्र याद होगा, है कि नहीं, जो one plus cos two theta होता है, one plus cos two theta, उसका जो सूत्र होता है वो होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा, और जो one minus cos two theta होता है उसका जो सूत्र होता है बच्चों वो होता है टू साइन स्क्वायर थीटा। ये मान आपको यहाँ रखने हैं, ये टू कॉस स्क्वायर थीटा, ये टू साइन स्क्वायर थीटा, ठीक, यहाँ से भी आ जाएगा under root two cos square theta two sine square theta. देखो अंडर रूट टू ऊपर से भी और नीचे से भी उभयनिष्ठ आ जाएगा, और यहाँ से क्या बचेगा, कॉस थीटा बचेगा सिर्फ, अंडर रूट है ना, एक पावर कम हो जाएगी, और यहाँ से बचेगा साइन थीटा, नीचे इससे ये कट जाएगा, यहाँ से भी वही बचेगा, बस प्लस आ जाएगा इधर, ठीक। आंसर तुम्हें टेन में लाना है, यहाँ तो टेन का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है, टेन का वो होता है साइन बट्टे कॉस। अब क्या करना है, हमें ऊपर नीचे दोनों दोनों पदों में कॉस से भाग देना है, ठीक है। इसको क्या कर देंगे, कॉस से भाग दे देंगे।
जो काम हम ऊपर नीचे दोनों कर रहे हैं तो इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, ये काम कर दिया हमने। यहाँ से तो टेन इनवर्स है, ऊपर यहाँ आ गया वन, ये हो गया टेन थीटा, फिर से वन और ये टेन थीटा। ठीक है, एंड पहले वह एक्सरसाइज में भी आपने ऐसे क्वेश्चंस किए हैं, टू पॉइंट टू में, two point one, two point two में तो किए ही है। इसका प्रसार हम कैसे लिख सकते हैं, ये होता है टेन इनवर्स तो है बाहर, ये है टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला। ठीक है, ए की जगह पर है पाई बाई फोर और बी की जगह पर है theta. Tan A minus B का सूत्र है, अगर इसको तुम खोलोगे ना फिर से यही आ जाना है। कक्षा ग्यारह में बड़ा होगा tan A minus B, tan A minus क्या होता है, tan A minus tan B बट्टे में one plus tan A tan B. इसको खोलोगे तो फिर से यही मिल जाना है। तो टेन ए इनवर्स टेन हटा तो क्या बचा, पाई बाई फोर माइनस के थीटा। अब इस थीटा का मान रख दो, थीटा का मान क्या है, एक बट्टे दो कॉस इनवर्स एक्स। यही आपको प्रूफ करना था। ठीक है, आराम से हो गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। तो ये प्रश्न भी आपका इजीली सॉल्व हो गया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। क्वेश्चन नंबर बारहवां क्या बोल रहे हैं, नौ पाई बट्टे आठ। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा भी गया है। इसको हल करके ये लाना है। ठीक है, तो इसको हल करके ये लाना है, इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ लिखेंगे हम बायां पक्ष लेने पर। ठीक है, बायां पक्ष क्या है उसे लिख लीजिए, नौ पाई बट्टे आठ। ठीक है, नौ पाई बट्टे चार उभयनिष्ठ आपको दिख रहा है तो मैं उभयनिष्ठ निकाल लेता हूँ, नौ बट्टे चार, यहाँ से बचेगा पाई बट्टे दो और यहाँ से बचे साइन इनवर्स एक बट्टे तीन। ठीक है, सो आपको पता है सूत्र, चूंकि पाई बट्टे दो माइनस के साइन इनवर्स थीटा जो होता है वो किसके बराबर होता है, कॉस इनवर्स थीटा के बराबर होता है। ये सूत्र है। तो पाई यहाँ से आ जाएगा नौ बट्टे चार और इस सूत्र से ये हो जाएगा कॉस इनवर्स थीटा की जगह पे क्या है एक बट्टे तीन।
रख दिया मैंने, ठीक है। अब ये तो चलो कॉस में है, लेकिन आंसर आपको साइन में चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इसको समीकरण एक मानूंगा और मैं इसको थीटा मान दूंगा। कॉस इनवर्स एक बट्टे तीन को थीटा मानूंगा और इसके मान को मैं साइन के पदों में निकालूंगा। तो कॉस इधर आके क्या हो जाएगा, कॉस थीटा एक बट्टे तीन, साइन थीटा क्या होता है, one minus cos square theta, cos theta का मान रखो एक बट्टे तीन, नौ एक कम नौ माइनस एक, अंडर रूट आठ बट्टे नौ, आठ का वर्गमूल होता है दो, अंडर रूट दो, नौ का वर्गमूल तीन, ठीक है। यहाँ पर हमारे क्या है, साइन थीटा है, तो थीटा का मान ये इधर आके क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स, ठीक है। तो यहाँ पर हमने माना था ना नौ बट्टे चार, इसको हमने थीटा माना था, तो ये मान आपको यहाँ रख देना है, थीटा का मान उठाकर रख दो यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा, नौ बट्टे चार गुणे में साइन इनवर्स दो अंडर रूट दो बट्टे में तीन, यही तो प्रूफ करना था। नौ बट्टे चार साइन इनवर्स दो अंडर रूट दो बट्टे तीन, यही प्रूफ करना था, हो गया प्रूफ। ठीक, आराम से बन गया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। कह रहे हैं निम्नलिखित समीकरण को सरल कीजिए। ये जो समीकरण है इसको सरल करना, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, थोड़ा हटके प्रॉब्लम है और हटके प्रॉब्लम पर थोड़ा आपको अच्छा अटेंशन देना है। तो आपसे ये लड़की है ना, कुछ लड़कियां ऐसी होती हैं जो आपसे स्पेशल अटेंशन मांगती हैं, तो ये उस टाइप का क्वेश्चन है जो आपसे स्पेशल अटेंशन अटेंशन मांगती हैं, तो इसको स्टार बना के रख लो, क्योंकि थोड़ा सा हटका हटके प्रॉब्लम है और इसको अटेंशन देना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो ये टू टेन इनवर्स है, सरल करना यानी कि एक्स का मान निकालना है, सीधी सी बात है। तो सरल करते हैं, आपको पता है टू टेन इनवर्स एक्स क्या होता है, टेन इनवर्स टू एक्स बट्टे में वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये सूत्र होता है, ये एक्स की जगह पर है, टेन इनवर्स टू एक्स बट्टे में वन माइनस एक्स स्क्वायर यानी कि कॉस स्क्वायर एक्स। क्लियर। ये हमना सूत्र है, इसको डब्बे बंद कर लेते हैं, नहीं तो खिचपिच हो जाएगा। ओके बच्चों, इधर भी टेन इनवर्स इधर भी टेन इनवर्स, कंपैरिजन करेंगे हट जाएगा। तो टू कॉस एक्स बट्टे वन माइनस कॉस स्क्वायर क्या होता है, साइन स्क्वायर एक्स, और टू कॉसेक, कॉसेक का मतलब क्या होता है, बट्टे में साइन, बेसिक चीज़ है ये तो हमें पता ही है ना, ये हमने यहाँ मान रख दिया, हम जानते हैं ना कॉसेक एक्स बराबर क्या होता है एक बट्टे साइन एक्स, ठीक है, और one minus sine square और one minus cos square x क्या होता है साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। एक पावर क्या होगी कम हो जाएगी, टू से टू कैंसिल हो जाएगा वन टाइम, तो कॉस अपॉन साइन बचा तो यानी कि कॉट एक्स, और यहाँ वन बचा। इधर कॉट एक्स की वैल्यू कॉट में सोचो, कॉट पाई बाई फोर की वैल्यू होती है वन, कंपैरिजन करोगे एंगल कॉट से कॉट हटा, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी pi by four. Answer. Special attention थोड़ा सा ही देना था इसको, ज़्यादा भाव नहीं दिया हमने, है ना, थोड़ा सा स्पेशल अटेंशन दिया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो ये क्वेश्चन भी हमारा इजीली बन गया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। चौदहवां प्रश्न है, इस चीज़ को हल करके हमें ये लाना है, ठीक है। One by two tan inverse x हमें लाना है सिद्ध करके, तो ठीक है यहाँ लिख देते हैं बायां पक्ष लेने पर, बायां पक्ष जो है उसको हम लिख लेंगे tan inverse one minus x one plus x, ठीक है। तो टेन इनवर्स एक्स लाना है तो माना एक्स को हम क्या मान लेते हैं, थीटा मान लेते हैं, टेन थीटा। थीटा की जगह क्या हो जाएगा, इधर आके ये टेन इनवर्स हो जाएगा, तो जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वो हम मान रख देंगे। चलिए एक्स की जगह पर रखना टेन थीटा, रख देते हैं यहाँ पर, बाहर टेन इनवर्स है, इसको हल करके टेन में ही लाना है, ध्यान रखेंगे। एक्स की जगह पर रखा टेन थीटा। अभी जैसा क्वेश्चन अभी हमने किया था, जस्ट थोड़ी देर पहले ही किया था, ठीक है। आ, अच्छा ये सरल करना है ना, ये सरल करने वाले प्रश्न है बच्चों, दोनों तरफ लेके चलना पड़ेगा। चौदहवां क्वेश्चन को भी सरल करना है, सिद्ध नहीं करना है, सरल करना है, तो दोनों पक्ष लेने हैं, सरल करना है, ठीक है। तो टेन इनवर्स एक्स की जगह पे क्या रखना, टेन थीटा, ठीक है। सो देखो इस वाले पद को मैं अभी अभी थोड़ा क्वेश्चन करके आया हूँ आप, इसको हम लिख सकते हैं tan pi by four minus theta, और टेन इनवर्स ये हटा तो थीटा बट्टे दो ये बचा, इधर से ये भी हट जाएगा, यहाँ से पाई बाई फोर माइनस के थीटा और यहाँ से थीटा बट्टे दो, माइनस का थीटा इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का थीटा, तो यहाँ बट्टे में दो, दो थीटा जोड़ोगे तो तीन थीटा बट्टे दो, पाई बाई फोर इस तरफ है, ठीक है। सो पाई बाई फोर और इधर है थ्री थीटा बट्टे दो, दो दूनी चार, ठीक है, कटा। तो ये गुणे में इधर के बट्टे में आ जाएगा, थीटा का मान क्या आ जाएगा, पाई बाई सिक्स, ठीक है। सो थीटा तो चलो ये मिला हमें, x का मान निकालना है ना, हमने x को क्या माना, टेन थीटा माना है, चूंकि x बराबर टेन थीटा है और थीटा का मान हमें क्या मिला, पाई बाई सिक्स, यहाँ रख दो टेन पाई बाई सिक्स यानी कि टेन तीस डिग्री का मान कितना होता है, एक बट्टे अंडर रूट तीन। ये हमें हमारा उत्तर आराम से मिल जाएगा। बताइए कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है कि हमसे बोल रहे हैं sine inverse tan inverse x अगर मॉडुलस एक्स का मान एक से छोटा है तो किसके बराबर होगा, ठीक है। ये चीज़ हमसे बोल रही है तो किसके बराबर होगा। वैसे तो आंसर जो आएगा ना वो डी ऑप्शन आएगा, लेकिन कैसे आएगा वो मैं आपको बता देता हूँ सॉल्व करके, ठीक है। बाहर क्या है, साइन में है, अंदर है टेन इनवर्स एक्स, ध्यान रखिए, ठीक है। तो बाहर साइन है, ठीक है, ये टेन इनवर्स एक्स है, तो मैं क्या करता हूँ टेन इनवर्स एक्स को मान लेता हूँ, माना टेन इनवर्स एक्स बराबर थीटा, तो ये चीज़ इधर आके क्या हो जाएगी, टेन थीटा, टेन थीटा बराबर एक्स, ठीक है, ओके। ये टेन इनवर्स में है और आप जानते हो साइन थीटा, ये साइन है ना, साइन का मान क्योंकि यहाँ टेन इनवर्स में है तो इसका मान अगर आप टेन में सोचोगे तो वो क्या होता है, आप जानते हो साइन थीटा का मान जो टेन थीटा में जो होता है ना, सूत्र आपको पता होगा वो क्या होता है, टेन थीटा बट्टे में अंडर रूट में one plus tan square theta होता है, टेन के पदों में साइन थीटा का मान, ठीक है। ये सूत्र आपको पता है, बस ये सूत्र अब यहाँ पर रख दीजिए, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, साइन थीटा का मान देखो साइन थीटा, तो टेन थीटा बट्टे ये चीज़ होती है। अब मान रख के मैं दिखाता हूँ ना आपको, तो ये टेन थीटा का मान क्या है, एक्स है, और इसके मान को हमने क्या माना है, एक्स माना है, ठीक है, टेन स्क्वायर, तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा। साइन थीटा का मान ये चीज़ आ गई। ओके, सो थीटा क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स एक्स बट्टे ये चीज़। क्लियर, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। ओके, ये चीज़ है। अब देखो बच्चों, हाँ, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए साइन टेन इनवर्स एक्स, ठीक है ना, साइन टेन इनवर्स एक्स। तो क्या हो जाएगा देखो, तो देखिए आगे क्या हो जाएगा, ये मान हमें निकालना है ना। तो देखिए हमने क्या किया था, साइन था यहाँ पर, टेन इनवर्स को हमने थीटा माना था, क्योंकि बाहर साइन है, इसका मान हमने साइन इनवर्स के पदों में निकाल दिया। इसको पहले थीटा माना और इस थीटा का मान मैंने साइन इनवर्स के पदों में निकाल दिया ताकि उससे हट जाए। ये मान रख दूंगा, तो ये मान आया है साइन इनवर्स एक्स बट्टे ये चीज़, ठीक है। तो इससे ये हट गया, क्या बचा, एक्स बट्टे में वन रूट के अंदर one plus x square answer, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगले प्रश्न में आ जाओ, काफ़ी शानदार और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। कह रहे हैं ये चीज़ इसके बराबर है तो x का मान क्या होगा। काफ़ी शानदार क्वेश्चन है और इसे बोर्ड एग्जाम में पूछा भी गया है। सो सोलहवां प्रश्न है, कैलकुलेशन पे ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर क्या देखिए, sine inverse one minus x two sine inverse x बराबर क्या है, पाई बाई टू, ठीक है, ये चीज़ है। अब अपनी सुविधा के अनुसार हम कैसे कैसे क्या लिख सकते हैं वो देखेंगे। पाई बाई टू है ना, तो देखो आपको पता है sine inverse theta plus cos inverse theta का मान क्या होता है, पाई बाई टू। तो मैं अपनी सुविधा के अनुसार पाई बाई टू की जगह पे मैं क्या रख सकता हूँ, sine inverse one minus x plus cos inverse one minus x रख सकता हूँ। इससे एक फ़ायदा होगा, एक टर्म यहाँ से यहाँ से क्या होगा, कट जाएगा। तो इधर बचेगा माइनस के टू साइन इनवर्स एक्स और इधर से बचेगा cos inverse one minus x. बताइए कोई दिक्कत यहाँ तक, किसी को परेशानी नहीं होगी, है ना। इसको मैं एक समीकरण मान लेता हूँ।
Easy, step by step चलिएगा, फिर कंफ्यूजन नहीं होगी। इसको मैंने एक समीकरण मान लिया। अब मैं क्या करूँगा ना, इसको इसके पदों के रूप में लाऊंगा, कॉस इनवर्स के रूप में लाना चाहता हूँ ताकि फिर हट जाए दोनों तरफ। साइन इनवर्स को कॉस के टर्म में बदलना चाहता हूँ, तो मैं इसको मान लूँगा, माना साइन इनवर्स जो x है इसको मैंने थीटा माना, तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा x, sine theta बराबर क्या हो जाएगा x। अब मुझे इसको कॉस के पदों में लाना है। अब आप जानते हैं बच्चों, जो कॉस टू थीटा होता है ना, वो होता है one minus two sine square theta, ये सूत्र है। एंड आपको ये भी पता है कि कॉस माइनस थीटा हो या कॉस थीटा हो, वो कॉस थीटा ही रहता है। टू थीटा को मैं माइनस के टू थीटा भी रख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक है। One minus two sine theta की जगह पे क्या है, एक्स है, तो यहाँ क्या हो जाएगा x square, sine square theta है ना, इसका स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर लगा पड़ा है ना, साइन स्क्वायर थीटा यानी कि एक्स स्क्वायर, यहाँ पे मान रख दिया हमने। अब माइनस के टू थीटा ये इधर आके क्या हो जाएगा, cos inverse one minus two x square होगा। देखो एक्चुअली ये क्या है, माइनस के टू, इसको हमने थीटा माना है ना, इसको हमने क्या माना, थीटा माना है, तो माइनस के टू थीटा बराबर क्या है, cos inverse one minus x है, इसीलिए हमने ऐसा किया। तो इसके जगह पर मैं ये मान रख सकता हूँ, ठीक है। सो मैं ये मान रख दूंगा, इसी वजह से इसको मैंने चेंज किया क्योंकि cos theta cos minus theta same चीज़ होती है। तो ये मान रख दूंगा, यहाँ से आ जाएगा cos inverse one minus two x square और इधर है cos inverse one minus x. Cos inverse cos inverse दोनों तरफ तुलना हो जाएगी, यहाँ से बचेगा one minus two x square और इधर वन माइनस एक्स, वन से वन कैंसिल, ठीक है। तो यहाँ से माइनस का एक्स इधर के प्लस का हो गया, एक्स उभयनिष्ठ है यदि इसको ज़ीरो मानेंगे, ठीक है, और फिर इसको ज़ीरो मानेंगे, वन माइनस टू एक्स बराबर ज़ीरो, तो माइनस का टू एक्स इधर के प्लस और एक्स बराबर हो गया वन बाई टू। अब ये चीज़ आपको मिल गई, ठीक है, कि अब ये आंसर दोनों सही है कि नहीं, ये भी हमें चेक करना है कि दोनों आंसर सही है या कौन सा आंसर सही है। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं x बराबर वन बाई टू, यहाँ पर रख के देखना है कि इसका मान पाई बाई टू देता है या नहीं देता, संतुष्ट कर रहा है समीकरण को नहीं कर रहा है। तो यहाँ रख के देखो साइन इनवर्स एक्स, जहाँ जहाँ एक्स है ना वहाँ वहाँ क्या रख दे रहे हैं हम, वन बाई टू, और इसको हल करने पे हमें पाई बाई टू मिलना चाहिए। इसको हल करेंगे, एक में से आधा घटाएंगे, आधा ही बचेगा, sine inverse one by two.
Sine inverse one by two कौन से एंगल का मान देता है, एक बट्टे दो है ना, पाई बाई तीस का मान है, पाई बाई सिक्स, ये भी पाई बाई सिक्स है कि नहीं, तो दो तीन छः पाई, तीन दूनी दो पाई, तो ये आ गया माइनस के पाई बाई सिक्स। हमें चाहिए था पाई बाई टू, ये संतुष्ट नहीं कर रहा है, तो x बराबर एक बट्टे दो ये मान नहीं होगा, x बराबर जीरो इसका मान होगा। जब ये संतुष्ट नहीं कर रहा तो ये ज़रूर करेगा, तो x बराबर जीरो आपका सही आंसर हो जाएगा। जीरो रख के देखना संतुष्ट कर रहा होगा। ठीक है, मैं आपके सामने रख के दिखा देता हूँ। देखो जब यहाँ पर जीरो रखेंगे x की जगह पर संतुष्ट करेगा, कैसे दिखाऊँ, वन माइनस जीरो वन आ जाएगा, और यहाँ पर sine inverse zero, sine inverse one किसके अंग मान होता है पाई बाई टू का, और साइन इनवर्स जीरो का मान जीरो पे होता है, pi by two minus zero तो पाई बाई टू आ जाएगा, संतुष्ट कर रहा है, तो जीरो इसका सही आंसर है। ठीक, ये प्रश्न भी हमारा आराम से हो गया। अब आते हैं आखिरी प्रश्न पर। इस ये इसका मान क्या होगा ये हमें बताना है। ठीक है, इसका मान क्या होगा ये हमें बताना है। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो हल करते हैं, बिना हल करे तो आंसर मिलेगा नहीं ना। <clears throat> हमारे पास क्या है, टेन इनवर्स एक्स बट्टे में y minus tan inverse x minus y बट्टे में है <clears throat> x plus Y, ये दे रखा है। ठीक, तो सूत्र लगा देंगे हम, सूत्र तो पता ही है। <clears throat> ठीक है, ये हमारा सूत्र हमें मालूम है। अब इस सूत्र में रख दो, ये x की जगह पर है, ये y की जगह पर है, तो x minus y one plus x into y। ठीक है, कैलकुलेट करना है। अब लॉशपा तो यही आ जाएगा, इसके गुणा इसके साथ, तो ये हो जाएगा x x plus Y इसके गुणा इसके साथ, बट्टे में से हमें कट गया। अब ऊपर हल करो, x से अंदर गुणा करेंगे तो x square x y minus के एक्स वाई प्लस के वाई स्क्वायर।
ठीक है, इन दोनों की गुणा कर दी, इससे ये कटा और इससे ये कटा, ऊपर क्या बचा x square plus y square, नीचे भी वही बचा x square plus y square, cut के क्या आ गया वन, तो अंदर बचा tan inverse one. Pi by four का मान होता है टेन में, इससे ये हट गया तो उत्तर क्या आ गया पाई बाई फोर। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा option number C pi by four. तो कहीं पे भी कोई डाउट या दिक्कत हो वीडियो को एक बार दोबारा देखें, बाकी मैंने सब कुछ पढ़ा रखा है, प्लेलिस्ट के लिंक्स मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में। नई सीरीज चैप्टर नंबर तीन कल से स्टार्ट हो जाएगी। वीडियो को शेयर ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर करें, ठीक है।